महाराष्ट्र के डेढ़ सौ परिवार हैं, उसी से RSS का सर संघचालक बनता है। ये संगठन प्रजातंत्र में भरोसा कर ही नहीं सकता। आज प्रजातंत्र पर सबसे बड़ी चोट कर रहा है तो वो संगठन कर रहा है। ये बात कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने एक किताब एजेंडा RSS का उसी की जुबानी उर्दू संस्करण के पुस्तक लोकार्पण के दौरान कही। दिग्विजय सिंह ने कहा कि दुख इस बात का होता है कि गांधी जी की शारीरिक हत्या तो बहुत पहले हो चुकी थी, लेकिन अब उनके विचारों की, उनकी आत्मा की हत्या इस कानून को लागू करके जा रही है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संगठन कोई रजिस्टर्ड संगठन नहीं है, ना ही उसका कोई अकाउंट है और ना ही उसकी कोई मेंबरशिप है। अगर कोई आतंकवादी घटनाओं में पकड़ा जाता है तो ये लोग कहते हैं कि ये हमारा सदस्य नहीं। इन्होंने नफरत की राजनीति करके पूरे देश में एक माहौल खड़ा किया है। हम इकट्ठा होकर इस नफरत के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे। इस देश में हमेशा इंसानियत की कद्र हुई है। भारतीय संविधान एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें सभी को समान अधिकार मिला है। बता दें आपको कि कार्यक्रम में कहा गया कि RSS ना राष्ट्रीय है, ना स्वयंसेवक है और ना संघ है, वो तो एक गिरोह है। मैंने RSS की हिस्ट्री और गोलवलकर के विचार के आधार पर ये किताब लिखी है। संघ विधान में नहीं, मनुस्मृति में विश्वास रखता है। मनुस्मृति धर्म और वर्ग के आधार पर बैठी हुई है। साथ ही महिलाओं को भी उचित स्थान मनुस्मृति में नहीं दिया गया। गांधी जी इनके सबसे बड़े दुश्मन थे और उन्होंने उन्हें गोली मार बाद में कहते हैं कि कि हमने गोली नहीं मारी, जबकि नाथूराम गोडसे ने ये बात मानी। वहीं भोपाल से कांग्रेस के विधायक आरिफ मसूद ने कहा कि ये किताब लिखकर हमारी कौम पर एहसान किया। नफरत के इस दौर में हम सबको मिलकर लड़ने की जरूरत है। नफरत के खिलाफ आप जुलूस नहीं निकाले, एक जगह आराम से बैठकर सरकार को पैगाम दे। अगर आप जुलूस निकालेंगे तो भारतीय जनता पार्टी कामयाब हो जाएगी कि पथराव करवाने में पत्थर फेंकने के सवालों पर आक्रोशित मत होइए, कोई जवाब मत दीजिए, आप सिर्फ सवालों पर सवाल कीजिए कि आपने मेक इन इंडिया का क्या किया। SPN9news room से श्रुति की रिपोर्ट।